तो अज दिदी आराम फरमा रहा है आज दोसंदिधी आज रेस्ट दिन आज खना वहुकि आज बखकर रही है क्यों % क्यों पाच्छ तो पात्तवाद मunu करएंगे कम בגबंकि आम क्यों बबंकि क्योंकि तो दिदी को आराम मिल गया बढ़ी है तरी किसा दिदी आराम से देख रही है क्योंकि हिंदु में काफी सारे बंदिस्त है कि अगर दिदी बनाएगी तो बाकी लोग खाएंगे नहीं मतलब मेरे मम्मी नहीं खाएगी क्ण के वादी से आजख खाना है मतलब मेरा आप कkęची बना रहे हमारे प्ताजी बना रहे है हाँ आपको दिखाएँगे थोड़ा सा दिखाएँगे है चुस्तो देखते जली खैसे ओंगर बना रहे दिखाते है अ कि अब बने रहे न कि अ कि टेल बने से लुड़ा है अब मच्छी है तो मच्छी विगरा सब को इस बन चुका है उसके बाद ये तेल बनाई है बनाई गाद कि आपको दिखाएंगे बाद में आपको बाद में दिखाएंगे आज ही है आज मतलब कुल मिला के दिदी का रेस्ट दिन है खुब आराम हमेशा बनाते रहती है तो आज आराम कर रही है तो आज आराम कर रही है अच्छा है विच-विच पे आराम भी मिला ची नहीं हाँ चा आज बनाएंगा और ग्वार्टी का मंदिर भी बंद है अज में अच्छा कम अखा मंदिर पुजा के लिए अमो बच्ची के लिए बन होता है करो करो आराम करो अब लोगों को दिखाएंगी कि पिताजी ने खाना बनाया आज मच्छी बनाया जैसे कि अब लोगों को पता है यह तेल है कि अरुत है और दृदिय आज बनाई ने सारे पिताजी ने बनाया एंड़ और अंड़ा है मच्छी का है ее और यह है जूल बनाया थे जूल बेंगूली जूल बोलते हैं बढ़िया ग्रेवी टाइप का एकदम मस लग रहा है कलरफुल है एकदम कलर निकल का है और यह बंद को भी बनाया है तो आज काफी सार है चीज है क्योंकि दीदी चार दिन तक कुछ बनाएगी नहीं है ना फिर भी अच्छा खाना बनाया है क्या लग रहा ह तो यह बता ने लग देगी आज बनाएगी अब दीदी बनाइगी यह आधा आथे बाहर जा नहीं सकता है अच्छा नहीं लग रहा है चार दे डिन लग रहा है काम भी नहीं कर रहा है ने के लग रहेगा